मध्य प्रदेश ने सकल नामांकन अनुपात में लंबी छलांग लगाई है। प्रदेश में 2021-22 में उच्च शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात राष्ट्रीय औसत से आगे निकल चुका है। मध्य प्रदेश में 28.9 प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात दर्ज हुआ, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर वर्ष 2021-22 में 28.4 प्रतिशत रहा। इस उपलब्धि के बाद मोहन यादव बहुत खुश नजर आए। उन्होंने खुद यह खुशखबरी प्रदेशवासियों को सुनाई और इसके लिए बधाई दी। देखिए ये खास रिपोर्ट।
सकल नामांकन अनुपात या सकल नामांकन सूचकांक शिक्षा क्षेत्र में उपयोग किए जाने वाला एक सांख्यिकीय उपाय है और पूर्व में इसकी शिक्षा सूचकांक में यूएन द्वारा कई अलग अलग स्तरों पर स्कूल में नामांकित छात्रों की संख्या निर्धारित करने के लिए, जैसे प्राथमिक, मध्य विद्यालय और हाई स्कूल, और इसका उपयोग उन छात्रों की संख्या के अनुपात को दिखाने के लिए किया जाता है जो उस देश में रहते हैं, जो विशेष ग्रेड स्तर के लिए अर्हता प्राप्त करते हैं। उच्च शिक्षा मंत्री रहते हुए डॉक्टर मोहन यादव जीईआर बढ़ाने के प्रयास करते रहे हैं।
नमस्कार, मैं आपको सबको जानकारी देना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश सरकार ने जब से नई शिक्षा नीति लागू की है, नई शिक्षा नीति लागू करने के बाद हमारी सकल पंजीयक दर में भी उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। आज हम आपकी जानकारी में बताना चाहूँगा कि 21-22 का जो सकल पंजीयक अनुपात जी आर अखिल भारतीय अट्ठाईस दशमलव चार की तुलना में अट्ठाईस दशमलव नौ दर्ज हुआ है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक नामांकन स्नातक स्तर पर लागू हुए हैं। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि राष्ट्रीय औसत से आगे निकलना ये हमारी सरकार की बड़ी उपलब्धि है। मेरी अपनी ओर से सबको बधाई। और ये उल्लेखनीय है कि पिछले तीन साल पहले लगभग चार प्रतिशत के पीछे हम थे, लेकिन धीरे धीरे इस दिशा में लगातार प्रगति की है। और वो भी कोविड की चुनौतियों के काल के बावजूद भी हमने न केवल अपनी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का स्तर बनाए रखा, बल्कि नई शिक्षा नीति का भी सफलता से सभी स्तर पर लागू किया गया है। एक बार मेरी अपनी ओर से सबको बधाई।
बता दें कि मोहन यादव 2 जुलाई 2020 को शिवराज सिंह चौहान की सरकार में कैबिनेट मंत्री बने थे। उन्होंने उच्च शिक्षा मंत्री का कार्यभार संभाल रखा था। इस दौरान भी डॉक्टर मोहन यादव ने उच्च शिक्षा मंत्री रहते हुए जीईआर बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास किए थे। Bureau report, MP news, Bhopal.